आखिर कौन से बड़े पॉलिटेशन से मिलने पहुचे हैं शिव ठाकडे और यही नहीं बाहर आने के बाद उन्होंने शिव ठाकडे जो हैं उन्होंने मीडिया से क्या-क्या बाचीत किया है और क्या-क्या कहा है मीडिया को और किस कौन से बड़े पॉलिटेशन और उनको ब उन्होंने शिर्फ ठाकरे को आई आपको देते हैं इस बारे में पूरी अपडेट है नमस्कार आप देख रहे हैं फीफा फूज और मैं हूँ आपका अपना दोस्त और होस्ट कनीश कांद शिर्फ ठाकरे जब से बिग बॉअस्कार आएं एक चीज बहुत साफ है कि अब शिर्फ ठाकरे का सिक्का जो है वो चल रहा है कही न कहीं किश्पागरी तो शेट ठाकडे ने कितनी बार शीष पर बोला है कियार मेरा एक सपना है कि YouTube बड़े पर्दे पढ़ पर आना है लेकिन अब शाइद नहीं वह भी पार्दे वाला सपना था वो साकार होता हुआ है लेकिन अब शायर भी पर भी जब से घर से भाहर आ हैं तब से उनको सारी की सारी limelight मिल रही है, सारा का सारा media attention मिल रहा है और ये सारी चीज़े ही तो थी जो शिव ठाकरे चाहते थे और अब उनको जब ये सारी चीज़े मिल रही है तो बहुत जादा खुश भी है वो अभी हाली में शिव ठाकरे जो है वो है मैंने शीफ राश्टाकरे की घर पे चीज़ेट किया है और यही चीज़ सबसे खास हूं राश्टाकरे की जैसे यही चीज श्रोत आणे वहीडरेस की सारा मेडיया से बात कर रहे थे है और यहा उनके अंदर अपधिक कहिए तो यह जो है जिस तरीके से जो आर्टिस्ट वाला जो उनका साइड है राजटा कड़े का वह मेशा को चीज करना है कि वह हमेशा सब आर्टेश्ट को अप्रिशेट करते रहते हैं, पीट थप थपाते रहते हैं समय समय पर, अभी हाली में शियव ठाकरे को उ आने वाले चुनाव में प्रमोशन करें जिस पर शेव ने तुरंद बोला कि देखो ये सवाल का जवाब कैसे दे मेरे को नहीं पता लेकिन हाँ पॉलिटिक्स वगेरा से मेरे को दूर रखो अभी मेरा इससे कुछ देना देना नहीं है फिलाल तक तो मेरा कोई भी मन नहीं है लेकिन हाँ बस मैं इतना बोलूँगा कि रासर हमेशा से सब आर्टिस लोग को अप्रिशेट करते हैं घर पे बुलाके और ये जरूरी भी होता है जब आपको आपको किसी गाउ से आ रहे हो आपका सपना है और आपके अपना सपना पूरा कर लो तो होता है कि कुछ बड़ तरीके की और भी बहुत सारी अपडेट जानने के लिए बनरी हमारे साथ यानि की फीफा फूस के साथ धन्यवाद